Hello dear students, welcome to our channel Educational Goal. और आज के इस वीडियो में class 10th विज्ञान का जो आपका monthly test है उसका सॉल्यूशन देखने वाले हैं। वीडियो के अंत तक बने रहें और एक रिक्वेस्ट है कि जो भी चैनल पर नए हैं चैनल जरूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको आगे आने वाले वीडियो समय पर मिलते रहें। तो देखिए पहला क्वेश्चन है, न्यूट्रॉन की खोज की थी किसने की थी? आप सभी को पता होगा, जेम्स चैडविक ने की थी, ठीक है। उसके बाद कोशिका का पावर हाउस कहते हैं किसको कहते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है। उसके बाद एल्यूमिनियम का सही इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, तो आपको पता है एल्यूमिनियम तेरहवें नंबर पर आता है, तो ये आप देख सकते हैं दो आठ दो एक, ठीक है, ये इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हो जाएगा। उसके बाद आगे देखते हैं रिक्त स्थानों की भरिए। प्रकाश सरल रेखा में गमन करता है, क्या आएगा इसमें? सरल, ठीक है। उसके बाद अगला है आवेश प्रवाह की दर को धारा या विद्युत धारा, क्या कहते हैं? विद्युत धारा कहते हैं, ठीक है, आप समझ गए होंगे। अब आगे देखते हैं हम, हम इनके लिखित आंसर देखने वाले हैं। जैसे कि पहला क्वेश्चन है, परमाणु संख्या से आप क्या समझते हैं? तो ये देखिए इसका उत्तर कि परमाणु संख्या किसी परमाणु के नाभिक में प्रोटॉन की संख्या को ही परमाणु संख्या कहते हैं, यानी कि किसी परमाणु के नाभिक में कितने प्रोटॉन हैं वो उसकी परमाणु संख्या कहलाती है। इसे जेड से प्रदर्शित किया जाता है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश के परावर्तन के नियम बताने हैं। तो प्रकाश के परावर्तन के दो मुख्य नियम हैं कि आपतन कोण और परावर्तन कोण का आपस में बराबर होना, और दूसरा कि आपतित किरण, परावर्तित किरण तथा आपतन बिंदु अविलंब अविलंब पर ये तीनों एक ही तल में उपस्थित होते हैं। तो सभी ध्यान रखें, ये परावर्तित किरण है, ठीक है, और ये आपतित, ये सभी तीनों एक ही तल में होते हैं। अगला क्वेश्चन है, समभारिक किसे कहते हैं? तो ये देखिए इसका उत्तर कि अलग अलग पदार्थों या तत्वों के वे परमाणु जिनके परमाणु द्रव्यमान तो समान होते हैं लेकिन उनके परमाणु क्रमांक अलग अलग होते हैं, ऐसे परमाणुओं को समभारिक कहते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, अनैच्छिक पेशी के कार्य लिखिए। तो चूंकि आपको तीन ही करने हैं तो ये हमने छोड़ दिया है, ये तीन आप कर सकते हैं, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, प्रश्न क्रमांक चार, निम्नलिखित में प्रश्नों में से कोई तीन हल करने हैं। फिर से ओम का नियम लिखिए। तो ये देखिए, इस नियम के अनुसार यदि किसी चालक की भौतिक अवस्था अपरिवर्तित रखी जाए तब उसके सिरों पर लगाए गए विभवांतर तथा उसमें प्रभावित होने वाली धारा का अनुपात नियत रहता है। अर्थात यदि चालक के सिरों पर वी विभवांतर लगाने पर उसमें धारा बहे तो ओम के नियम के अनुसार V बटे आई बराबर नियतांक, ठीक है, तो ये आपका ओम का क्या हो जाएगा, नियम हो जाएगा। और आर यहाँ पर क्या है, प्रतिरोध है या रेजिस्टेंस है। अब अगला प्रश्न है, हाइड्रोजन के तीन समस्थानिकों के नाम लिखिए। तो ये तीन समस्थानिक देखिए हाइड्रोजन के, प्रोटियम, ड्यूटीरियम, ट्राइटियम, ये तीनों हाइड्रोजन के क्या है, समस्थानिक हैं। उसके बाद अगला है न्यूरॉन या तंत्रिका कोशिका का नामांकित चित्र बनाइए और उससे ऊपर प्रश्न है पादप व जंतु कोशिका में तीन अंतर लिखिए। तो ये क्वेश्चन हम देखने वाले हैं, तो देखते हैं इसको। तो ये देखिए, पादप कोशिका और जंतु कोशिका में अंतर। पादप कोशिका में भित्ति पाई जाती है, ठीक है, जंतु कोशिका में भित्ति नहीं पाई जाती है। इनमें हरित लवक पाए जाते हैं, इनमें हरित लवक नहीं पाए जाते हैं। सेंट्रोसोम अनुपस्थित होते हैं, सेंट्रोसोम उपस्थित होते हैं। रिक्तिकाएं बड़ी तथा संख्या में कम होती हैं, रिक्तिकाएं छोटी तथा संख्या में अधिक होती है। केंद्र परिधि की ओर हो सकता है और अधिकांश जंतु कोशिका में केंद्र मध्य में होता है। तो, तो इस तरह से full solution हमने दे दिया है। इसी प्रकार के वीडियोस के लिए चैनल के साथ बने रहें। Thanks for watching.